नमस्कार, मैं विजय शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं अपने channel government job news official पर। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं Uppcl की vacancy को लेके। जो 4102 पोस्टें आई थी, वो कल एक नोटिस आया है 10 तारीख को। जैसे आप सभी लोगों ने रीड किया होगा फेसबुक पे या व्हाट्सएप के जितने भी ग्रुप्स है या हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, उसमें भी वो सारा कुछ दिया गया है उसके बारे में। तो उस नोटिस में लिखा है कि जो भर्ती प्रक्रिया चल रही थी टेक्नीशियन लाइन के लिए इकतालीस सौ दो पोस्टों की, उन्हें तुरंत प्रभाव से निरस्त किया जाता है Uppcl के अंदर। यानी कि जो vacancy पहले एडवर्टाइजमेंट निकाली थी चुनाव से पहले, वो निरस्त कर दी जाती है। चुनाव के बाद जैसे ही चुनाव जीतते हैं उसके बाद vacancy क्या है, निरस्त कर दी जाती है। उससे पहले एक नोटिस आया था कि अमेंडेड का, यानी कि vacancy के अंदर कुछ सुधार होगा और हम दोबारा एडवर्टाइजमेंट लेके आएंगे। पहले ये आश्वासन दिया गया कि जल्द ही इसकी दोबारा एडवर्टाइजमेंट आएगी। बच्चों के मन में यही था कि जैसे ही चुनाव कंप्लीट होते हैं, चुनाव कंप्लीट होने के जस्ट बाद ये जो vacancy है वो आने वाली है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, टाइम बीतता गया, बच्चे इंतज़ार करते रहे, कोचिंग ले रहे हैं, कहीं से भी बाहर से कोचिंग ले रहे हैं, वहाँ से रहना खाना सारा कुछ वो अपना अरेंज कर रहे हैं, घर वालों के बहुत सारे पैसे लग रहे हैं। हम लोगों ने आईटीआई की डिग्री की है तो उसमें भी हमारा बहुत सारा जो है वो पैसा लगा है। लगभग जब हमने आईटीआई की थी उस टाइम सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये आईटीआई के लगते थे। इतने सालों के बाद सरकार vacancy नहीं निकाल रही है। एक उम्मीद थी रेलवे के अंदर, रेलवे ने घोषणा की थी पहले कि आने वाली जो भी डी ग्रुप की वैकेंसीज होगी वो सारी की सारी vacancy अपनी आईटीआई बेस पे होगी। लेकिन जैसे ही चुनाव का टाइम था और टेंथ और प्लस टू जितने भी कैंडिडेट्स थे उनके कहने के अकॉर्डिंग क्या हुआ कि vacancy की आईटीआई जो है वो हटा दी गई। वो छः महीने पहले, एक साल पहले ही ये एडवर्टाइजमेंट न्यूज़पेपर के अंदर देने लग गए थे कि आने वाली जो vacancy होगी वो आईटीआई बेस पे होगी, जो भी टेक्निकल का होगा। लेकिन वहाँ से टेक्निकल को हटा दिया गया और आईटीआई की हटा के जो डी ग्रुप की दो बार vacancy की है एक एक लाख पोस्टों की, वो सारी की सारी जो की है वो आईटीआई बेस पे की है। उसके बाद अब एक नोटिस और आया है कि रेलवे जो है वो vacancy आने वाली सारी की सारी आईटीआई बेस पे करेगा। लेकिन हम इस बात को नहीं मान सकते क्योंकि पहले भी जो रेल मंत्री ने कहा है उसमें बार बार संशोधन हुआ है और आईटीआई को हटा हटा के टेंथ बेस पर वो एग्ज़ाम लिया गया, जिसमें आईटीआई वाले बच्चों को लॉस हुआ है। एक तो वो घर से बाहर रह रहे हैं, उस चीज़ का लॉस हुआ है। 2 साल तक उन लोगों ने आईटीआई की है और आईटीआई के कॉलेज दूर होने के कारण वहाँ भी उनका बहुत ज़्यादा जो खर्चा है वो लगा है। तो वो आईटीआई की डिग्री उनकी लगभग डेढ़ लाख रुपए के अराउंड पड़ गई थी उनकी कि डेढ़ लाख रुपए उनके लग गए थे। और उसके बाद जब वो कोचिंग कर रहे हैं तो vacancy निकाल दी, vacancy निकालने का एडवर्टाइजमेंट देखे बच्चे कोचिंग करने लगे, वहाँ से वो छः छः महीने हो गए उनको कोचिंग करते हुए, लेकिन vacancy का अभी तक कोई मतलब नहीं है। बोल रहे हैं कि जो है उसका निजीकरण भी हो रहा है बिजली बोर्ड का, रेलवे का यूपी के अंदर। तो ऐसे करके जो vacancy है वो सारी की सारी कैंसिल कैंसिल हो रही है। रेलवे जो है वो भी vacancy जो है वो नहीं आ रही है, सारा कुछ निजीकरण हो हो रहा है। धीरे धीरे बोलते हैं कि सारा कुछ निजीकरण हो जाएगा। और UppCl की ये जो vacancy है इनको तुरंत प्रभाव से निरस्त कर दिया जाता है जिस टाइम पे चुनाव ख़त्म होते ही। तो आप लोगों को एक धरना प्रदर्शन करना पड़ेगा। जो बच्चे लखनऊ में हैं या उसके आसपास यूपी के हैं वो शक्ति भवन जाएं या जहां पर मुख्यमंत्री का दरबार लगता है वहां पे जाएं और अपनी बातें रखें, तभी कुछ हो सकता है। क्योंकि जैसे पुलिस की vacancy के अंदर हुआ था कि छः साल बाद फिर vacancy जो है वो आई थी, तो आप इतना वेट आप लोगों को नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो कैंडिडेट्स ओवरेज की कगार पे बैठे हैं उन लोगों को बहुत बड़ा नुकसान है। तो आप लोगों को अभी उठना चाहिए और जाना चाहिए vacancy को क्लियर करवाने के लिए और धरना प्रदर्शन करना चाहिए। और मैं चाहता हूँ कि ये वीडियो आप ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स के पास पहुँचाएँ और हमारी तरफ से जो भी सहयोग बन पाएगा हम करने को तैयार हैं। पहले भी क्योंकि IT के लिए हमने हमेशा ही आवाज़ उठाई है आईटीआई वाले बच्चों के लिए, और जो vacancy नहीं आ रही और जो आई हुई vacancy वापस ले ली गई है, इसका आप लोगों को बहुत बड़ा प्रदर्शन करना चाहिए जिससे कि बात सरकार तक पहुंचे। और जो बोल रहे हैं कि मतलब कौशल विकास योजना के तहत आईटीआई वाले बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा, मोदी जी ने भी बोला था कि आईआईटी की नहीं आईटीआई की ज़रूरत है, तो अब आईटीआई की ज़रूरत कहाँ गई जहाँ पर कोई भी vacancy आईटीआई बेस पर नहीं आ रही है। और जो भी पोस्टें आती है वो लगभग पचास बीस ऐसे करके आ रही है, बड़ी पोस्टें कोई भी नहीं आ रही। बड़ी पोस्टें जो आ रही है उसको तुरंत प्रभाव से निरस्त किया जा रहा है। Thank you, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो पे बने रहने के लिए। जय हिंद, जय भारत। और चाहूँगा कि अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और डिप्लोमा डिग्री वाले कैंडिडेट्स हैं वो भी हमारे चैनल को ज़रूर फॉलो करें, क्योंकि उनके लिए भी हम इन्फॉर्मेशन लेके आते रहते हैं। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। डिप्लोमा और डिग्री वालों को भी इस चीज़ में साथ देना चाहिए, क्योंकि अगर UppCl या कोई भी डिपार्टमेंट जहाँ पे टेक्निकल मांगा हुआ है, अगर वो एक ही वो निजीकरण होता है उनका, तो सभी को बराबर नुकसान होता है। तो आप लोगों को भी अपने घर से बाहर निकलना चाहिए और सहयोग करना चाहिए उन बच्चों का जो इस आंदोलन में भाग ले रहे हैं। जय हिंद, जय भारत।